Rajasthan में इस बार विधानसभा चुनाव में दो महीने पहले ही कांग्रेस टिकट फाइनल करने की तैयारी में है। ऐसे में कई दिग्गज नेताओं के टिकट काटे और बदले जा सकते हैं। माना जा रहा है कि ऐसे माहौल में उन नेताओं को ज़्यादा परेशानी है जो सरकार के खिलाफ पिछले कुछ महीनों से हमलावर थे। अब उसी कड़ी में एक स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री ने जयपुर में असदुद्दीन Owaisi से मुलाकात की है। इसके मायने कई हैं, मगर अब टिकट काटने का डर सता रहा है और Owaisi की पार्टी को विश्वास में लेकर कोई खेला करने की तैयारी भी लग रही है। इस मुलाकात के बाद बातचीत में राज्य मंत्री राजेंद्र गुढ़ा ने भी बड़ी गंभीरता से कहा कि ये मुलाकात सियासी है और कुछ नहीं, इसके परिणाम बाद में दिखेंगे। चुपके से मुलाकात इसलिए कही जा रही क्योंकि ना तो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, ना ही पार्टी की तरफ से कोई आधिकारिक बयान आया है। गुढ़ा की इस बात में इतना दम है कि उनकी बातचीत बस सियासी हुई है, ना कि कोई और। Rajendra Singh Gudha दो बार बसपा से विधायक बने, एक बार चुनाव हार गए। चुनाव में मिली हार को जीत में बदलने के लिए गुढ़ा ने बसपा का दामन थाम लिया। बसपा के टिकट पर गुढ़ा को जीत मिली। उसके बाद कांग्रेस पार्टी में आ गए। Ashok Gehlot सरकार में गुढ़ा को मंत्री बनाया गया, स्वतंत्र प्रभार का दायित्व दिया गया। अब सूत्रों की माने तो अब ना तो बसपा से टिकट मिलने की संभावना है और ना ही कांग्रेस से बात बन पा रही है। इसलिए कहा जा रहा है कि गुढ़ा मुस्लिम वोटर्स को साधने के लिए उदयपुर बाटी में एआईएमआईएम से समझौता करके मैदान में जाना चाहते हैं। हालाँकि ऐसी किसी संभावना से ना तो गुढ़ा ने मना किया और ना ही किसी ने कोई हामी भरी है। कांग्रेस और बसपा से बात ना बनी तो Owaisi को भी ट्राई किया जा रहा है, एक विकल्प के तौर पर इसे देखा जा रहा है। Rajendra Singh Gudha की सरकार में अलग पहचान है, ये खुलकर सरकार को ही ललकार चुके हैं। सचिन पायलट के साथ कई बार मंच भी साझा कर चुके हैं। बीजेपी से इनकी बन नहीं पा रही, इसलिए वहां पर कोई न कोई बड़ा दल चाहिए जिससे एक बड़ा वोट मिल सके। दरअसल इस सीट पर मुस्लिम वोटर्स की बड़ी संख्या है, यहाँ पर गुर्जर वोटर भी हैं। बसपा का पुराना वोट बैंक भी साधने की तैयारी में है। कांग्रेस के कई नेता इनके साथ उदयपुर बाटी में हैं। ऐसे में एक बड़ी रणनीति के तहत गुढ़ा ने Owaisi से मुलाकात की है। उदयपुर बाटी में Rajendra Singh Gudha पहले Ashok Gehlot के गुट में हुआ करते थे, लेकिन पिछले कुछ दिनों से वह लगातार सचिन पायलट के साथ खड़े दिखाई देते हैं। सचिन पायलट के हर कार्यक्रम में जाते हैं, सचिन पायलट के लिए बड़े-बड़े कार्यक्रम भी आयोजित करते हैं, जिसकी वजह से Ashok Gehlot ने उनको दरकिनार कर दिया। भले ही वह सरकार में मंत्री हों, लेकिन Rajendra Singh Gudha को Ashok Gehlot अब अपनी सरकार में इतना ज्यादा भाव देने को तैयार नहीं है। वहीं सुखजिंदर सिंह रंधावा, प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने तो साफ इनकार कर दिया है कि वह दूसरे दल से आए नेताओं को या जिन लोगों ने बगावत की है उनको टिकट देने की जरूरत नहीं समझते। तो इससे इशारा Rajendra Singh Gudha को भी साफ-साफ मिल गया कि उनका टिकट काटने की तैयारी है और खुद को बचाए रखने के लिए Rajendra Singh Gudha ने पहले तो सचिन पायलट का कैंप अपनाया और अब अगर सचिन पायलट कैंप के विधायकों को भी टिकट नहीं मिलता तो Rajendra Singh Gudha ने अपना रास्ता तीसरा भी अपना लिया है। वह Owaisi की पार्टी से चुनाव लड़ने की तैयारी भी कर सकते हैं। खैर, मुलाकात सियासी हो या ना हो, लेकिन Rajasthan के राजनीतिक गलियारों में इस बात की चर्चा तो ज़ोर पकड़ रही है कि Rajendra Singh Gudha अब कांग्रेस पार्टी को अपना समर्थन नहीं देंगे, क्योंकि Rajendra Singh Gudha के करीबी सूत्रों ने उनको यह भी जानकारी दे दी है कि होने वाले मंत्रिमंडल विस्तार में Rajendra Singh Gudha को सरकार से हटाया भी जा सकता है। और जैसे ही Rajendra Singh Gudha को मंत्रिमंडल से बाहर किया जाएगा, उसके बाद वह Owaisi की पार्टी में शामिल होकर वहां से चुनाव लड़ने की पूरी तैयारी कर लेंगे। इसीलिए उन्होंने Owaisi से मुलाकात की और अपने कांग्रेस में टिकट की दावेदारी रखने के लिए ही सचिन पायलट के समर्थन में भी रहते हैं। फिलहाल देखना होगा कि आने वाले मंत्रिमंडल के विस्तार में Rajendra Singh Gudha को जगह रहती है या फिर उनको सरकार से बाहर किया जाता है। उसके बाद ही Rajendra Singh Gudha अपना अगला रास्ता तय करेंगे।